Welcome to Study Channel. मेरा नाम है Mohammad Qaiser. आज है 19 मार्च और आज कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट निकल कर आई है शिक्षा सेवा चयन आयोग और UP TGT PGT 2022 परीक्षा को लेकर। वीडियो को ध्यान से देखिएगा, बहुत सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगी। जब कोई ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन होती है तो ही मैं वीडियो बनाता हूं, आप सब लोगों को पता है। दिन भर फालतू वीडियोज इस चैनल के माध्यम से नहीं दिए जाते हैं। आपका समय भी मूल्यवान है और हमारा समय भी मूल्यवान है। शुरू करते हैं इस वीडियो को। अब तक आपको पता चल ही गया होगा कि शिक्षा सेवा चयन आयोग में सभी 12 के 12 सदस्यों की नियुक्ति हो गई। मैंने आपको अपडेट दिया था कुछ दिन पहले कि बहुत ही जल्द सदस्यों की नियुक्ति हो जाएगी। शुरुआत में खबर थी कि 6 सदस्यों की नियुक्ति हो रही है, लेकिन फाइनली सरकार ने 12 सदस्यों की नियुक्ति कर दी। इस वजह से ये हुआ क्योंकि अध्यक्ष की नियुक्ति नहीं हो पाई, योग्य उम्मीदवार अध्यक्ष पद के लिए नहीं मिले। ठीक है, उसके लिए विज्ञापन जारी कर दिया गया है। अब अलग से अध्यक्ष पद के लिए आवेदन लिए जाएंगे। 25 दिन का समय दिया गया है। उसके बाद फिर जो आवेदन है उसका स्क्रीनिंग यानी छंटनी का काम होगा। फिर पहुंचेगी लिस्ट मुख्यमंत्री जी के पास, वहां से सहमति मिलने के बाद राज्यपाल के पास जाएगा और फिर मंजूरी मिलने के बाद नए अध्यक्ष आएंगे नए शिक्षा सेवा आयोग में। तो अब आचार संहिता लग गया है। लोकसभा के चुनाव अप्रैल मई में चल रहे हैं। 1 जून को लास्ट चरण की चुनाव संपन्न होगी, 4 जून को आचार संहिता समाप्त होगा क्योंकि इसी दिन नतीजे आएंगे। तो अब चुनावों के बाद ही अध्यक्ष आ पाएंगे, लेकिन सभी सदस्य आ गए। इससे फ़ायदा अब ये होगा कि नए आयोग की जो कार्य है वो अब शुरू हो जाएगी। जो भी कामकाज का सिलसिला काफ़ी लंबे समय से रुका हुआ था, ये अब शुरू होने जा रहा है। क्योंकि दोस्तों आप ये देखिए, ये नियमावली है और ये नए आयोग की नियमावली हमारे सामने है। आप इसमें देख सकते हैं, साफ साफ लिखा गया है कि अध्यक्ष की अनुपस्थिति में जो सबसे सीनियर मोस्ट मेंबर होगा, जो सबसे ज्येष्ठ सदस्य होगा, वो आयोग के बैठक की अध्यक्षता करेगा। तो नियमावली में ये साफ साफ क्लियर किया गया था कि अध्यक्ष नहीं होंगे तो जो सबसे सीनियर मोस्ट मेंबर होगा वो आयोग के बैठक की अध्यक्षता करेगा। तो आप बिल्कुल भी परेशान मत होइए कि अध्यक्ष नहीं है तो कोई कामकाज नहीं होगा। कामकाज शुरू हो चुका है। जो भी फाइलें हैं माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड की, उच्चतर की, पीएनपी से जो भी फाइलें सामान मंगाने थे यूपी टेट प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर, ये सब के सब अब नए आयोग में ट्रांसफर हो रहे हैं। जो नए आयोग का ऑफिस है वही है जो माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड का ऑफिस था, एलनगंज प्रयागराज में इसका मुख्यालय बना है। तो नए आयोग में काम अब काफ़ी तेज़ी से देखने को मिलेगा। और आप ये न्यूज़ देख सकते हैं कि लंबित भर्तियों पर काम शुरू करने का निर्देश दे दिया गया है। लंबित भर्तियां कौन सी हैं? 2022 की TGT PGT और असिस्टेंट प्रोफेसर। उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग के सदस्यों ने संभाल लिया है कामकाज।
चार हज़ार एक सौ तिरसठ पदों पर दो हज़ार बाईस TGT PGT के लिए आवेदन लिया गया। एक हज़ार सत्रह पदों पर असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए आवेदन लिया गया और ये दोनों परीक्षाएं कराई जानी है। लंबित परीक्षाओं पर काम शुरू करने का निर्देश दिया गया है। तो सबसे पहले यही दोनों परीक्षाएं होंगी, TGT PGT और असिस्टेंट प्रोफेसर। ठीक है, निर्देश प्राप्त हो गया है, आयोग में सभी सदस्य आ गए हैं, कामकाज का सिलसिला शुरू होने जा रहा है। दोस्तों आप लोग अब सीरियस हो जाइए। जो भी चीज़ें अभी तक आपसे छूट गई थी, जो लोग अभी तक सीरियस नहीं थे वो अब सीरियस हो जाएं। ये बिल्कुल दोस्तों बहुत ही क्रूशियल समय है, ये बहुत ही आपके लिए इम्पोर्टेंट टाइम है जो अगला दो तीन महीना है, क्योंकि ये भी क्लियर है कि लोकसभा चुनाव के बाद ही आपकी परीक्षा होगी। आपके पास मार्च के बचे हुए समय है, पूरा अप्रैल है और पूरा मई है, ठीक है, और आप जून भी मान सकते हैं, लेकिन जुलाई या अगस्त में आपकी परीक्षा होने की पूरी पूरी संभावना है। जुलाई अगस्त मानकर आपको अपनी तैयारी करनी है, क्योंकि सारा चीज़ जो काफ़ी लंबे समय से अटका हुआ था वो अब क्लियर हो गया। लोकसभा चुनाव के बाद अध्यक्ष भी आ जाएंगे तो जो एक कमी है वो भी पूरी हो जाएगी। ये भी न्यूज़ आप देख सकते हैं दोस्तों कि शिक्षा आयोग में कार्यकारी अध्यक्ष की तैनाती की कवायद है, तो कार्यकारी अध्यक्ष भी नियुक्त किया जाएगा। जो हालांकि सभी मेंबर का ज्वाइनिंग एक ही साथ हुआ है, लेकिन विनोद सिंह हैं जो उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग तथा हरेंद्र राय हैं माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के सदस्य रह चुके हैं, और ऐसे में सभी पहलुओं को देखते हुए शासन की ओर से कार्यकारी अध्यक्ष के नियुक्ति का आदेश जल्द आ सकता है। आयोग में सचिव, परीक्षा नियंत्रक और वित्त अधिकारी के पदों पर प्रतिनियुक्ति के आधार पर तैनाती की जाएगी। अफसरों की प्रतिनियुक्ति के लिए भी पत्र लिखा जा चुका है। तो सारी चीज़ें अब काफ़ी तेज़ी से होंगी। सदस्य अब अपना काम करना शुरू कर चुके हैं, किसको कौन सा काम देखना है, काम का बंटवारा वगैरह, ये सारी चीज़ें फाइनल हो रही हैं। ये सब कुछ बताने का मेरा उद्देश्य सिर्फ एक है कि आप सीरियस हो जाइए। 2022 TGT PGT वाले स्पेशली सीरियस हो जाएं, क्योंकि सिर्फ चार हज़ार एक सौ तिरसठ सीटें हैं, आवेदन तेरह लाख के आसपास हैं, बहुत बड़ा कंपटीशन है इसमें, और परीक्षा में आपके अब ज़्यादा समय है नहीं। यदि मान लीजिए जुलाई या अगस्त, अगस्त ही आप मान लीजिए कि अगस्त में आपका एग्जाम होने जा रहा है, तो आपके पास कितना समय है? मार्च खत्म होने में समय नहीं लगेगा। जो महीना लग जाता है फिर वो कब खत्म होता है पता नहीं चलता। तो आपके पास अप्रैल है, मई है, जून है और जुलाई है, यही तीन चार महीने आपके पास हैं। इसमें आपको सीरियस होने की आवश्यकता है, तो ही जाकर आप इस एग्ज़ाम में बेहतर कर पाएंगे। इस भर्ती में कोई भी नए सीट ऐड नहीं हो रहे हैं। छात्रों ने काफ़ी मांग की, आंदोलन की, धरना हुआ, लेकिन नए सीट इसमें ऐड नहीं हो रहे हैं। सिर्फ चार हज़ार एक सौ तिरसठ पदों पर यह भर्ती पूरी होगी। नए अभ्यर्थियों को आवेदन का भी मौका नहीं मिलेगा। बहुत सारे बच्चे पूछ रहे थे, तो नए अभ्यर्थियों को मौका नहीं मिलेगा। जिन्होंने पहले आवेदन किया था वो लोग अपना एग्ज़ाम देंगे। तो आप लोग अब तैयारी करिए। बाकी आगे कोई अपडेट आती है, कोई सूचना मिलती है तो समय समय पर आपको जानकारी दी जाएगी। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना और हमारे साथ बने रहें। Thanks for watching.